तो साहब एक ज़माना था, आप लोगों को याद होगा कि हम लोग भी विदाउट प्रिपरेशन जो है एग्जामिनेशन हॉल में जाते थे और सोचते थे कि यार निकल जाएगी, हमारे जस्ट पास तो हो जाएंगे। तो मुझे लगता है ये हमारी जो अंडर सेवनटीन की टीम थी, ये वही सोच के प्रिपरेशन होता है फुटबॉल गेम को जीतने का प्रिपरेशन, या जो लॉन्ग कैंप्स लगते हैं, जो एक्सपोजर लगता है, जो बाकी टीम्स करके आती है ऐसे बड़े टूर्नामेंट्स खेलने के लिए, AFC की क्वालिफायर्स खेलने के लिए, वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स खेलने के लिए, वो हम लोग कभी नहीं करते। हमारे एक्सपोजर क्या होते हैं कि हम लोग साफ खेलते हैं और हम लोग जो है हमारे कंट्री में ही जो है क्लब्स के साथ में लोअर लेवल पे मैचेस खेलते हैं। वो हमारे लिए एक्सपीरियंस होता है, वो हमारे लिए एक्सपोजर होता है। और ऐसे जब बिग टूर्नामेंट्स हम लोग खेलने के लिए जाते हैं ना, क्वालिफायर्स हो गए, जो भी क्वालिफायर्स हैं, उसमें हम लोग एक्सपोज हो जाते हैं, उसमें हमारा गेम दिख जाता है। नो मैटर हमने कितनी अच्छी तैयारी करके आई, लाइक तैयारी तो थी नहीं, जो फर्स्ट मैच की हमारी तैयारी थी, क्योंकि मैं सोचूंगा कि जो हमारा पहला मैच था अगेंस्ट ब्रुनाई वो हमारे लिए तैयारी थी। उस गेम में हमने थर्टीन गोल स्कोर किए। दूसरे मैच में तुर्कमेनिस्तान के साथ में भी एक कंफर्टेबल वन जीरो के विन हमने हासिल की। और जहाँ पे जैसे मैंने पहले गेम में बताया था, दूसरे गेम के भी प्रीव्यू रिव्यू वीडियो में मैंने बताया था कि भाई जो मेन है ना, जो मेन गेम है वो थाईलैंड के साथ में होने वाला है। तो अभी हमको इतनी ज़्यादा खुशी बनाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि अभी भी फर्निश करने बाकी हैं। जो थाईलैंड का गेम होगा वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। बट इसी गेम में जो है हमने पिचक दिया, फिर से लिटरली पिचक दिया है भाई। ऐसे क्यों बोल रहा हूँ? क्योंकि आप हाफ टाइम पे लीड कर रहे हो दो वन से, तो आपका कोच जो है इन गेम मैनेजमेंट उनकी टॉप होनी चाहिए। वो बोलना चाहिए कि भाई हम लोग डिफेंस नहीं, हम लोग नॉर्मल हमारा गेम खेलेंगे। मुझे ऐसा लगा कि हमारे जो डिफेंसिव ट्रांजिशंस थे इतने ख़राब थे कि अभी क्या ही बताएं हम लोग। हम लोग फिर से वो गेम जो है एंड मोमेंट तक लेके जाने के बाद हार गए। कि हमारे अंडर ट्वेंटी के साथ में भी यही हुआ, हम अंडर सेवेंटी के साथ में भी यही हुआ। हम फिर से दूसरों के भरोसे बैठ गए। हम लोग दूसरों के भरोसे ये बैठ गए कि भाई हाँ यार कुछ हो सकता है, दूसरी टीम ये जीतेगी तो ये होगा, वो जीतेगी तो वो होगा, वो हारेगी तो ऐसा होगा, वो हारेगी तो हम लोग आगे बढ़ेंगे। बट एट द एंड क्या हुआ, जो हुआ है Indonesia वर्सेस Australia के गेम में, of course yes it's not spirit of game. Australia और Indonesia के गेम में बस आप यही देख पा रहे थे, full twenty twenty five minutes at the end यही चल रहा था उस गेम में। बिकॉज मुझे ऐसा लगा कहीं ना कहीं एक सेटिंग हुई है इन दोनों टीम के बीच में कि भाई हम दोनों एक गेम को ड्रॉ करते हैं, हम लोग अनबीटेबल फिनिश करेंगे और आप लोग जो है क्वालिफाई कर जाओगे। तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे मस्ती कर देते हैं। और AFC में मस्ती करना अलाउड है, AFC में हर चीज़ अलाउड है, AFC में रियल गेम खेलना अलाउड नहीं है। AFC में बस भाई ऐसा कुछ कांड करो आप आगे बढ़ोगे। क्योंकि AFC में ये मैं देखते आ रहा हूँ ना, इतने दिन से हम लोग देखते आ रहे हैं कि भाई AFC में जो है ये सब कुछ चलता है। अगर यही यूरोप में होता तो भाई इसकी न्यूज़ बनती, इसकी ब्रेकिंग न्यूज़ देखेंगे आपको हर जगह। बट ये यूरोप नहीं है, ये यूएफा नहीं है, इसलिए आपको ये न्यूज़ कहीं भी नहीं दिखेगी कि Australia और Indonesia के गेम में ऐसा Disgrace हमको देखने के लिए मिला।
मतलब ये स्पिरिट ऑफ द गेम के खिलाफ है। सही में भाई फुटबॉल एंटरटेनमेंट के लिए होता है, हम सबको पता है। फुटबॉल जो है एक अलग चीज़ है, ये एक ब्यूटीफुल गेम है, बट उस चीज़, उस नो, गेम्स में हमको ऐसे सब चीज़ें देखने के लिए मिलते हैं तो वो जो दिल है ना भाई वो उतर जाता है। I am not saying because I am a Indian football fan या फिर मुझे हर्ट हुआ कि हमारे अंडर 17 क्वालिफाई नहीं करी भाई, I was not expecting also भाई। जैसे हम लोग हार गए, मैंने पहले ही बोला था, स्ट्रीम में भी 10 बार बोला था कि भाई हम लोग अगर ये मैच हारेंगे तो दूसरों के भरोसे बैठेंगे और दूसरों के भरोसे बैठना कोई फ़ायदे की बात नहीं। और जैसे ही हम लोग हार गए वो गेम, मैंने एक बात बोला कि भाई India is out of this tournament, simple सी बात है, India is out of this tournament. Don't expect कि भाई वहाँ पे Australia जीतेगी, डोंट एक्सपेक्ट कि यहाँ पे जापान इसको मारेगी। ठीक है, जापान फिर भी कतर को हराई, वो अलग बात है, but still what happened in between Australia and Indonesian game was a disgrace seriously भाई साहब। और क्या AFC इसमें इन्वेस्टिगेशन करेगी? मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे AFC कुछ भी इन्वेस्टिगेशन करेगी। ये ऐसा ही गेम बढ़ाएगा और ये दोनों टीम में ना आगे बढ़ेंगे, अपना टूर्नामेंट खेलेंगे। अगर सही में AFC में थोड़ा सा भी गुर्दा है ना भाई, वो ये दोनों टीम को बर्खास्त करिए, दोनों टीम को बैन करना चाहिए at least for one tournament, because the way they have played, it is against the spirit of the game and it should be questioned. Both the FS should be questioned, both the FS should be investigated. But again, यार, it's a game of football, you can do it. You have to just move on. और यहाँ पे देखो यार, देखो AIFF के साइड से तो बोलने ही नहीं चाहिए जो AIFF ने ब्लंडर्स किए हैं भाई साहब। I mean like seriously, Jammu Kashmir में कैंप लगाया, वेस्ट बंगाल में कैंप लगाया, बट एक कैंप बस कैंप ही थे, वो कुछ मतलब रियल प्रिपरेशन नहीं था इस कैंप में। बस नॉर्मल चीज़ें जो हमको देखने के लिए मिली, थोड़े अच्छे टचेस, थोड़े अच्छे पासेस वगैरह वगैरह। बट एट द एंड हमारे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के माइंड में ये बात नहीं घुसती है कि भाई एट द एंड आप कितनी भी प्रैक्टिस कर लो, आप कितने भी अपने प्लेयर्स को परफेक्ट बनाओ, बट आप जब तक हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में फुटबॉल नहीं खेलोगे, हॉस्टाइल एनवायरनमेंट में अपने प्लेयर्स को ट्रेनिंग नहीं दोगे, मैचेस नहीं दोगे, तो आप कभी भी नहीं जीत पाओगे, आप कभी भी नहीं जीत पाओगे। नो मैटर आप कितने भी अच्छे प्लेयर्स हो, आप कभी भी नहीं, because until and unless you are giving them proper progress, एक प्रॉपर पाथवे उनको दे रहे हो, तब तक आपके टीम का कुछ नहीं होगा, आपके नेशन का कुछ नहीं होगा, आपके एफए का कुछ नहीं होगा। यही हुआ। और वुमेन्स टीम की मैच कर ले, वुमेन्स टीम के मैच के बारे में बात कर लो। सच बताऊँ यार, I will be very honest with you, Nepal has my respect for today, Nepal has my respect for today, because everything from the first minute was against them. That was not a red card, penalty was not given, and that the goal should stand, because यहाँ पे रेफरी की गलती है। रेफरी ने क्यों विजल बजाई जबकि उसको पता है कि इंडियन टीम नहीं है पिच पे, क्यों रेफरी ने विजल बजाई? जब आपने विजल बजाई है the game should carry on, the goal should stand. I am not a hater over here, I, I, मेरे को भाई फुटबॉल से प्यार है, फुटबॉल से प्यार है मुझे, तो फुटबॉल में जो सही चीज़ें होती हैं मैं उसके बारे में बात करूँगा, जो गलत चीज़ें होती हैं उसके बारे में बात करूँगा। इट डजेंट मैटर कि हमारी टीम हार रही है, हमारी टीम जीत रही है, जो सही है वो सही है। It's simple as that. I don't want to be biased, I don't want to be biased. मैं यहाँ पे कुछ बायस्ड चीज़ें सिखाना नहीं चाहता आपको, सिंपल सी बात है। आज जो नेपाल के गेम में हुआ, it केम बैक। यार देखो, जब आपकी टीम एक बंदा कम हो जाता है फर्स्ट हाफ में, आपकी टीम का जो स्ट्रक्चर होता है वो बिगड़ जाता है, आपकी टीम के जो प्लान्स होते हैं वो बिगड़ जाते हैं। बट फिर भी नेपाल ने एक स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखा। Why they maintain that structure? Because we gave them that. Indian football team ने वो चांस उनको दिया कि वो स्ट्रक्चर मेंटेन करके रखें। लूज फुटबॉल खेल रही थी पूरा टाइम इंडियन फुटबॉल। सच में इंडियन की जो वुमेन्स टीम है इतना लूज फुटबॉल खेलती है भाई, वो किस महाशय ने, वो किस दिग्गज आदमी ने, वो किस चतुर आदमी ने मुझे बताया था कि भाई इंडिया की वुमेन्स टीम जो है मेंस टीम से पहले वर्ल्ड कप क्वालिफाई कि भाई किस बेसिस पे बताया था भाई मेरे तेरे को नंगा करके मारना सही में नहीं, मतलब like seriously man, need to need to understand what's going on with football in India, the level of Indian football, and still आप कुछ भी कुछ, आप कुछ भी कुछ बकवास करना चाहते हो। Like seriously, like seriously भाई, थोड़ा सा दिमाग लगाओ यार, गेम है ये, फुटबॉल का गेम है। ऐसा नहीं कि भाई कल के कल आप फील्ड में उतर गए और अच्छा फुटबॉल खेलना स्टार्ट करोगे। एंड क्या, क्या तरीके का आप स्टेटमेंट्स देते हो? पहली तो यार ये जो आपकी ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन है, इसको पहले भाई बैन करवाओ, इसको कुछ भी करवाओ भाई, ये, ये इंडिया को आगे नहीं ले जाएगी, ये पीछे ही ले जाएगी, ये इंडिया को आगे कभी भी नहीं ले जाएगी। जो तरीके के क्लाउन्स बैठे हैं ना भाई, ओ हो हो हो, तारीफ कितनी भी करूँगा ना कम रहेगी, सच बता रहा हूँ मैं, कितनी भी तारीफ करूँ मैं बहुत कम रहेगी। और ये बस मैं नहीं बोल रहा भाई, ये जो भी अवाम है इंडिया की, ये जो भी फुटबॉल फॉलो करने वाली अवाम है, वो यही बात बोलेगी भाई, जो भी बैठे हैं लोग सब क्लाउन्स हैं, लाइक सीरियसली। और तुम लोग बोलते हो ना भाई कि ये इंडिया के लोग इंडियन टीम को क्यों नहीं सपोर्ट करते हैं, सब यूरोपियन क्लब्स को सपोर्ट करते हैं, यूरोपियन टीम्स को सपोर्ट करते हैं। भाई they want to feed their ego, वो, वो देखना चाहते हैं, कुछ एंटरटेनमेंट लेना चाहते हैं, वो seriously they want to see something, you know, कुछ जीतते हुए देखना चाहते हैं अपनी टीम। That's why they follow a club in Europe, in South America and stuff like that. And I have no, I have no complaints against them, bhai. I totally endorse this. I totally endorse this because there is nothing left in Indian football to watch for, to root for. It is simple as that. 2026, we were thinking of qualifying for the under 17 World Cup. World Cup, my ass. तुम लोग क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, AFC के क्वालिफायर्स में तुम लोग क्वालिफाई नहीं कर पा रहे हो, तुम लोग वर्ल्ड कप के सपने देख रहे हो भाई, घंटे के सपने देखो। Seriously, man, I'm done with this AIFF, uh, qualifying sheet, Vision 2047, stuff like that. भाई ये नहीं है, ये अनबिलीवेबल चीज़ें हैं भाई, इस पे बिलीव मत करना, बिलीव मत करना। For the sake of the news मैं यहाँ पे न्यूज़ देता हूँ आपको एंड उसके ऊपर मैं रिएक्शन देता हूँ, but I don't want to encourage something which is not going to happen in Indian football, that is progress.
यहाँ पे मैं एक घंटा बैठ के भी रैंट करूँगा, इट्स तो that's it from my side and congratulations Nepal, seriously यार congratulations Nepal from bottom of my heart, you deserved it and you won it, सच में कॉन्ग्रेचुलेशंस।